आज राम मनोहर लोहिया की जयंती है। बिहार विधानसभा में अपने कक्ष में स्पीकर ने लोहिया जी की तस्वीर पर पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि दी है। आप देख सकते हैं हमारे साथ खुद स्पीकर साहब हैं, हम इस मौके पर उनसे भी बातचीत करेंगे। सर, आज लोहिया जी की जयंती है, उनके योगदान को आप किस तरह याद करते हैं?
देखिए, ये माँ भारती के मिट्टी से जन्म लिए हैं और इन्होंने माँ भारती के सभी संतानों के दर्द को समझकर सबका साथ सबका विकास की मानसिकता, सबके प्रति समभाव, सामाजिक समरसता और राष्ट्र के प्रति समर्पित भाव, अपना स्वार्थ छोड़कर, अपने परिवार का स्वार्थ छोड़कर समाज के हित में एक नई विचारधारा के साथ आगे बढ़ने का इनका जो संकल्प था, उस संकल्प को सिद्धि तक पहुंचाने वाले लोग ही असली समाजवादी हैं। और आज इनसे प्रेरणा हम सबको लेना चाहिए, क्योंकि इक्कीसवीं सदी का राष्ट्र बनाना है तो ऐसे विचारधारा से पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी, लोहिया जी, ऐसे विचारधाराओं से ही हम आगे बढ़ सकते हैं।
सर, आप जब से स्पीकर बने हैं तब से हाउस बेहतर तरीके से चले इसकी कोशिश में आप लगे हुए हैं। सदन भी लंबा चल रहा है, सत्ता पक्ष हो या विपक्ष, सब अपने सवाल उठाते हैं, सबको उनका जवाब मिल भी जाता है। लेकिन पिछले साल देखे होंगे पुलिस विधेयक के दौरान जो मामला हुआ था, तो उस पर कुछ कहना चाहेंगे सर?
देखिए, जो भी इस तरह की दुखद घटना सदन लगातार शत प्रतिशत चला, प्रश्नों का जवाब भी शत प्रतिशत आया, विधायक की संवेदनशीलता, सरकार की सजगता, दोनों एक नया इतिहास रच रहा है। लेकिन वो इस तरह की घटना, जो भी इस तरह की एक दो घटनाएं हुई है, वो जी गलती जीवन का एक पन्ना है, गलती जीवन का एक पन्ना है, लेकिन रिश्ता पूरी तरह किताब है। तो गलती एक गलती एक पन्ना के लिए हम किताब को नष्ट कर दें, ये कभी नहीं होना चाहिए। हम उस एक पन्ना को हटा देंगे, लेकिन किताब रूपी रिश्ता को बिहार की जो लोकतंत्र की खूबसूरती और संस्कृति है, ये बरकरार रहे, ये हम सब की जिम्मेवारी है।
एक आखिरी सवाल है सर, अभी बजट सत्र चल रहा है, आपके जो मौजूदा बयान से लाया कि किसी पर कार्रवाई नहीं होगी तो लग गया, लेकिन अभी जानना चाहेंगे जो मौजूदा सत्र चल रहा है ये क्या कुछ बढ़ भी सकता है या जो तय समय उतना ही तक चलेगा बजट सत्र?
नहीं, समय तय है, वो तो जो समय तय है, कार्य मंत्रणा समिति की बैठक होती है, अगर जो सिर्फ कार्य मंत्रणा समिति के जो सुझाव आएंगे तो हम लोग विचार कर सकते हैं।
तो ये थे हमारे साथ तमाम मसलों पर बातचीत करते हुए बिहार विधानसभा के स्पीकर विजय सिन्हा, जिन्होंने आज इशारों इशारों में एक बड़ी बात कह दी कि पिछले साल जो घटना हुई थी जिसमें आचार समिति ने कई विधायकों को दोषी पाया, उन्होंने कहा है कि गलतियां लोगों से हो जाती हैं। उन्होंने साफ इशारा कर दिया है कि फिलहाल कोई कार्रवाई नहीं होगी, लेकिन सदन में लोग सब कोई डिसिप्लिन मेंटेन करें, अच्छे से रहें, व्यवहार अच्छा रहें, ये भी विजय सिन्हा अभी कह रहे हैं। कैमरा पर्सन शैलेश के साथ शशांक कुमार, एबीपी न्यूज़, Patna.